1976 के बाद से असम की पहली डी लिमिटेशन की प्रक्रिया सुक्रवार को संपन हो चुकी है चुनायोग ने 14 लोकसवा और 126 विधानसवाज छेत्रों के नए सिरे से सिमांकन को अधिस्यूचित किया है इसमें से कुछ के लिए युगमित नाम और नई पहचान सामिल की है जिसमें एक लोकसवाज सीट और एक बिधानसवाज सीट सामिल है अब असम में लोकसवा और बिधानसवाज छेत्रों के डी लिमिटेशन मनसवदे का भारी भिरोश शुरू हो गया है बतदे परिशिमन के अंतिम मनसवदे में कई बिधानसवाज और लोकसवाज छेत्रों के इलाकों में कटवती किया गया है जबकि कई छेत्रों को खत्म कर दिया गया है और कई एसेंबली सीटों को SC-ST के लिए आरक्षित कर दिया गया है अंतिम परिसीमन मंसवदे के मुताबिक पाँच बिधान सबाच छेत्र जहां हमेशा अल्ब संख्यक समुदाय से बिधायक चुने जाते रहे हैं। उन्हें अब अन्सुची जाती और अन्सुची जन जाती के लिए आरक्षित कर दिया गया है। इसी के साथ 80 के लिए आरक्षि सीटों के संख्या 16 से बढ़कर अब 19 हो गई है। की 80 के लिए आरक्षी सीटों की संख्या 6 से बढ़ कर आठ हो गई है लिहाजा परिसीमन के अंति मनसौदे का बिरोध तेज हो गया है इसी के बिरोध करते हुए सत्तार और भारती जंता पार्टी के सयोगी पार्टी A.G.P के बरिष निता और आम्गुरी के बिधायक प्रदीप हजारिका ने मसौदे के बिरोध में पार्टी के सवी पदों से इस्तिपा दे दिया है बतदे हजारी का अमन गुदी निर्वाचन छेत से जीतते थे नई परिसीमन में उसे खत्म कर दिया गया है वहीं अब बिपक्षी दल ने भी इसकी आलोचना करते हुए काय की अपना राजनीतिक भविश से सुरच्छित रखने की सत्तर और बिजेपी की एक चाल करार दिया है कांग्रेस सांसत गोरोग गोगोई निकाय की चुनायोग दे 22 साल पुरानी जनगंडा के आधार पर दोज़त 23 में असम का परिसीमन प्रकासित किया है इसलिए लोग सबा सीटों में व्रिधी के मामले में असम को कोई लाब नहीं होगा नतीजा यह है कि बीजेपी की वोटिंग रुजहानों के अनरूप मौजूदा सीटों का पुनर गठन किया गया है उनका कहने कि कोई आश्चर नहीं है कि बीजेपी नहीं चाती किसी जियाई चुनायोग का चैन करें चुनायोग द्वारा प्रकासित अन्तिम मनसौदे के खिलाब विपक्षी राय जोर दल ने स्विसागर जिले में बिरोत प्रदर्शन किया त्वाल तिवा स्टुडेंट एसोसियेशन ने भी आदिवासियों के लिए मोरी गाउं सीट आरच्छित करने की मांग पूरी नहीं होने पर प्रदर्शन किया है लोग सभा और विधान सभा की सीटों में बदला और नहीं किया गया है मीडिया रिपोर्स के मुताबिक अंतिम परिसिमन मनसोदे के मुताबिक निशले असम के सबसे पुराने जिले गोल पारा में कई सोदेसी परिवार चुनाओ लडने का अपना अधिकार खो देंगे क्योंकि इन गैर आदिवासी परिवारों को अंसुची जन जाती सीटों के इलाके में अस्थानत्रित कर दिया गया है मेडिया रिपोर्स के मुताबिक परिसिमन की नई कबायत मुसल्मानों को गोल पाड़ा की चार बिधान सबा सीटों में से दो पर चुनाओ लडने से रोग देगी जो अब एस्थी के लिए आरक्षित कर दी गई है नई सीरे से खीची गई सिमाओं के बीच बदलते राजनीतिक समिक्रोणों के बीच सैकडों गैर आदिवासी मूल के लोगों को इस वज़े से राजनीतिक प्रतिनिद्युत नहीं मिल सकेगा अवारोप है कि असम में खास कर निशले असम में परिशीमन का उद्यस कथित तोर पर मुसल्मानों की भूमका को कम करना था रिपोर्ट में कहा गया है कि रिपोर्ट को अंतीम रूप देने से पहले बारोसों से अधिक अभ्या वेदन पर विचार किया गया आयोक को प्राप्त सुझाव और आपत्तियों में से 45 प्रिस्ट का अंतीम आदेश में समाधान किया गया राजगे सवी बिधान सवा और संसदी निर्वाचन छेत्रों का परिशीमन 2001 की जनगर्ना के आधार पर किया गया उसमें कहा जनगर्ना आयोक्त की ओर से प्रकासिर 2001 की जनगर्ना के आखडों पर ही इस उद्देश के लिए बिचार किया गया है निर्वाचन आयोक का कहना है कि जनता की मांग को देखते गए एक संसदी और कुछ बिधान सवा छेत्रों को युगमित नाम दिये गया है मानक चार कर दिया गया है मानिकपूर का सिजन ग्राम, रुपसी का पका बेट बारी, गोबर्धन का मानस, बदरपूर का करीम गंज नार्थ, नार्थ करीम गंज का करीम गंज साउथ, साउथ करीम गंज का पत्थर कंडी कर दिया गया है